नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India का खास बुलेटिन गुड मॉर्निंग इंडिया। मैं हूं आपके साथ काजोल नारायण। रुक करेंगे गर्मा-गर्म चाय की प्याली जैसे ही सुबह की गर्मा-गर्म ताजा खबरों का, पर उससे पहले आपके हौसलों को उड़ान मिले ऐसी मैं दुआ करती हूं और आपके इन्हीं हौसलों को और बुलंद करने के लिए लेकर आई हूं आपके लिए कुछ खास पंक्तियां, तो गौर करिए। वो खुद ही तय करते हैं मंजिल आसमानों की, परिंदों को नहीं दी जाती तालीम उड़ानों की। रखते हैं जो हौसला आसमान छूने का, उनको नहीं परवाह कभी गिर जाने की। इसी मोटिवेशन के साथ शुरुआत करते हैं गुड मॉर्निंग इंडिया की। और सबसे पहले बड़ी खबर का रुख करेंगे। देश की राजधानी दिल्ली स्थित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि एम्स में बुधवार रात आग लग गई। यह आग अस्पताल के कन्वर्जन ब्लॉक की नौवीं मंजिल पर रात के करीब साढ़े दस बजे लगी। दमकल विभाग के अधिकारी ने बताया कि आग की सूचना मिलते ही दमकल की 20 से अधिक गाड़ियों को मौके पर भेजा गया। अब आग पर काबू पा लिया गया है। इस आगजनी में जानमाल के नुकसान की कोई खबर नहीं है। आग लगने के कारणों का पता नहीं चल सका है। दमकल विभाग ने बताया कि घटना में किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। जानकारी के मुताबिक कन्वर्जन ब्लॉक पर मरीज नहीं होते। इस मंजिल में लैब और बाकी ऑफिस बने हैं। LNJP में टूट के बाद जारी विवादों के बीच बुधवार को दिवंगत नेता रामविलास पासवान के भाई और सांसद पशुपति पारस पटना पहुंचे। पटना एयरपोर्ट पहुंचने के बाद उनका भव्य स्वागत हुआ। पटना पहुंचने के बाद पशुपति पारस चिराग को और एक झटका देने में जुट गए हैं। पार्टी पद के लिए जारी खींचतान के बीच आज कार्यकारिणी की बैठक बुलाई गई है। वहीं आज ही पार्टी अध्यक्ष पद के लिए चुनाव होगा। चुनाव के बाद आगे का फैसला लिया जाएगा। यूपी के ghaziabad के लोनी में Abdul Samad सैफी पर हुए हमले के बाद सियासी बयानबाजी तेज है। इस बीच समद सैफी का एक और बयान सामने आया है, जिसमें वो नारेबाजी, जान से मारने की धमकी, मारपीट और पेशाब पीने तक की बात कह रहे हैं। समद ने ताबीज वाली बात को भी झूठ बताया। ये बात बुधवार रात समद सैफी ने अपने घर बुलंदशहर के अनूपशहर में पत्रकारों से कही। वीडियो में उनके साथ मौजूदा पुलिस ने एक्शन पर सवाल उठाए हैं। Abdul Samad सैफी ने कहा है कि मेरी कनपट्टी पर पिस्तौल लगाई गई, चार लोग थे, डंडे और बेल्ट से मुझे मारा गया, मैं उनको नहीं जानता। और साथ ही साथ जय श्री राम के नारे भी लगवाए गए हैं। केरल में आज से लॉकडाउन पाबंदियों में छूट मिलने लगेगी। अब जरूरी सामान बेचने वाली दुकानों को हर दिन सुबह सात बजे से शाम सात बजे तक खुलने की अनुमति है। स्थानीय स्वसरकारी निकायों में औसत साप्ताहिक परीक्षण संक्रमण दर के आधार पर राज्य में प्रतिबंधों में ढील दी गई है। अब सभी स्थानीय निकायों में औद्योगिक और कृषि क्षेत्रों में गतिविधियों की अनुमति होगी। इन क्षेत्रों में श्रमिकों को परिवहन प्रदान किया जाएगा। सरकार ने आठ मई से लॉकडाउन लगाया था। केंद्र और राज्य सरकार के कार्यकालों, सार्वजनिक क्षेत्रों के उपक्रमों, सरकारी कंपनियों, आयोगों, निगमों और स्वायत्त संस्थानों को पच्चीस प्रतिशत कर्मचारियों के साथ संचालित करने की अनुमति होगी। वहीं सचिवालय में पचास प्रतिशत कर्मचारी के साथ कार्य होगा।
यूपी में मानसून ने दस्तक दे दी है। पूर्वांचल के इलाकों में ज्यादा बारिश की संभावना है। साथ ही मध्य यूपी और पश्चिम यूपी में भी हो सकती है आज बारिश। बिहार, बंगाल, कर्नाटक, महाराष्ट्र के इलाकों में बीते कुछ दिनों से जमकर बारिश हुई है। वहीं राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में मौसम विभाग द्वारा आज बारिश की संभावना जताई गई है, लेकिन दिल्ली वासियों को मानसून की बारिश के लिए अभी और इंतजार करना पड़ सकता है। दिल्ली में आज न्यूनतम तापमान तीस डिग्री सेल्सियस से छब्बीस डिग्री सेल्सियस तक गिरने का अनुमान है। वहीं अधिकतम तापमान पर भी हल्की बारिश के आसार देखने को मिल सकते हैं। आने वाले पाँच से छह दिनों में दिल्ली में बादल छाए रहेंगे। बीस से तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा या धूल भरी आंधी चल सकती है। गुड मॉर्निंग इंडिया की खबरों में बस इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ और आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें।